नाउ स्टूडेंट्स देखिए ये वाला जो डाउट है, ठीक है आपका, ये क्यों नहीं आ रहा है ये मैं आपको बताता हूँ समझ में। एक्चुअल में बच्चों इस प्रॉब्लम को करने के लिए हमारे कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। बेसिक सुनिए क्या क्लियर होने चाहिए बच्चों। एक थ्योरम होता है, अभी के लिए तो आप उसको याद कर लो। चलो आ जाओ, देखो जरा क्या होता है वो थ्योरम, समझो। देखो अगर आपके पास कोई राइट एंगल ट्राइंगल है बच्चों, है ना, जरा ध्यान दीजिएगा, अगर आपके पास कोई राइट एंगल ट्राइंगल है इस तरीके से ए बी सी, ये राइट एंगल ट्राइंगल है, ध्यान दो बच्चों। अब ये हाइपोटेन्यूस है आपका ए सी, ठीक, तो अगर आप क्या करोगे हाइपोटेन्यूस के मिड पॉइंट को अगर आप ज्वाइन करोगे, ध्यान दीजिएगा जरा, क्या कर रहे हैं बच्चों, M is the mid point of hypo, ठीक, M is the mid point of hypo, क्या है यहां पर गिवन क्या है एक तरीके से, M is the mid point of hypo AC, hypotenuse AC, ठीक। तो बच्चों अगर मिड पॉइंट हाइपो का आप ज्वाइन करोगे किससे, ये वाले वर्टेक्स से, ये वाला जो वर्टेक्स है आपका, ये बी वाला, तो पता है क्या रिजल्ट आता है, ध्यान दीजिएगा जरा। जब आप इसको ऐसे करके ज्वाइन करोगे तो ध्यान से सुनिए, ये जो आता है आपका ज्वाइनिंग लाइन सेगमेंट, ये बी एम, इसका जो लेंथ होता है ये हाफ हो जाता है, पता है किसके, this is half of hypo AC. ये एक थ्योरम होती है, सुना क्या किया बताइए, किसी राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपो के मिड पॉइंट को अगर आप ज्वाइन करोगे ये 90 वाले वर्टेक्स से, तो ये जो लेंथ होगा बी एम, ये हाफ हो जाएगा किसका, ए सी का, ठीक। अब मुझे बताइए अगर इसी डायग्राम को मैं ऐसे बना दूं, अच्छा एक चीज और, एम मिड पॉइंट है किसका, एसी का, तो ध्यान देना जरा, ए एम और सी एम आपस में इक्वल हो जाएंगे, A M is equal to C M, क्यों, क्योंकि M is the mid point of A C, ठीक। और ध्यान से सुनिएगा, ए एम और सी एम दोनों ही ए सी के हाफ हो जाएंगे, भाई चेक कर लो ना, ये ए एम भी क्या है, हाफ ऑफ ए सी, और सी एम भी क्या है, हाफ ऑफ ए सी, ठीक है ना। तो चेक कर लो इस तरीके से। यानी कि कहने का क्या मतलब है कि ये जो बी एम है, एम सी है और ए एम है, सब आपस में इक्वल हो जाएंगे। क्यों, क्योंकि देखो ये इक्वेशन वन बन गई, चेक कर लो, ये जो रिजल्ट है आपका, जो रिजल्ट है मैं फिर से लिख देता हूं ना, क्या ही दिक्कत है। जो रिजल्ट आया है यानी कि बी एम जो है, आपने बोला क्या सर कि B M is equals to half of A C होता है, मैंने कहा ठीक है, इसको इक्वेशन नंबर वन बना लो, और इसी तरीके से ए एम सी एम भी किसके इक्वल है, A M is equals to C M, ये भी किसके इक्वल है स्टूडेंट्स बताइए, हाफ ऑफ ए सी के इक्वल है।
अब बताइए from one and two, from one and two बच्चों ध्यान से चेक करिए, बी एम भी हाफ ऑफ ए सी और ए एम और सी एम भी हाफ ऑफ ए सी, तो बी एम ए एम सी एम भाई दोनों के राइट हैंड साइड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड साइड भी तो इक्वल हो जाएँगे, ठीक। यानी कि जो आपका बी एम है, जो आपका ए एम है और जो आपका सी एम है, ये आपस में तीनों इक्वल हो जाते हैं। ये रिजल्ट आपको डाइजेस्ट हुआ और डायग्राम देखोगे आप तो ये वाला, ये वाला और ये तीनों आपस में इक्वल है, बी एम, सी एम और ए एम। ये रिजल्ट डाइजेस्ट हुआ, बताइए, ये रिजल्ट डाइजेस्ट हुआ, जल्दी बताइए, बोलिए यस और नो। ठीक, अब सुनिएगा, अब मैं आपसे एक बात और पूछता हूँ बच्चों, क्या आपको पता है कि आइसोसेलेस ट्रायंगल में अगर मतलब टू साइड जो इक्वल होते हैं तो इक्वल साइड के अपोजिट वाले एंगल इक्वल होते हैं? बताओ, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। मान लीजिए आपके पास कोई ट्रायंगल है, कोई भी ट्रायंगल है, let us से P Q R, और इस ट्रायंगल में अगर ये वाली साइड इसके इक्वल है तो इक्वल साइड्स के ऑपोजिट वाले एंगल भी तो इक्वल होते हैं। मतलब पी क्यू के ऑपोजिट कौन सा एंगल है, आर, और पी आर के ऑपोजिट कौन सा एंगल है, क्यू। तो angle R is equal to angle Q हो जाएगा। इसको हम क्या बोलते हैं, angle opposite to equal sides are equal, है ना। तो angle R is equal to angle Q हो जाएगा। बताइए सही है, ये डाइजेस्ट हो गया, बताओ हो गया। तो इसका मतलब ये है बच्चों कि ये वाला जो ट्रायंगल है बी एम सी, इसमें देखो ना एम सी किसके इक्वल है, एम बी के, अभी अभी बताया एम सी, ये देखो ना सी एम बोलो एम सी बोलो, लेंथ वाइज तो सब सेम है ना, सी एम ए एम के इक्वल है, बी एम के इक्वल है, तीनों आपस में इक्वल है। तो बी एम और एम सी का लेंथ सेम है ट्रायंगल बी एम सी में, बी एम सी में, तो भैया इक्वल साइड के ऑपोजिट वाले एंगल इक्वल होंगे, यानी कि ये वाला एंगल है ना, समझो ये वाला जो एंगल है ये इसके इक्वल होगा कि नहीं होगा बताओ, सही है, ठीक। अब एक डायग्राम मैं आपको और बना के दे रहा हूं और देखते हैं आपके मन में क्या आता है, ठीक। एक डायग्राम मैं आपको और बना के दे रहा हूं, देखते हैं आपके मन में क्या आता है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। चलिए सबसे पहले मैंने आपको ऐसा दिया, इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको कुछ बेसिक क्लियर होने चाहिए। अगर मैं डायग्राम ऐसा बना के दे दूं, बताइएगा, ट्राइंगल ए बी सी एक राइट एंगल ट्राइंगल है, मैंने ऐसा बना दिया, ठीक। और सुनो, गिवन क्या आपको, गिवन क्या है कि ए सी का मिड पॉइंट क्या है, एम है, M is the mid point of AC, ये गिवन है। तो अब वो थ्योरम नहीं प्रूफ करनी, लेकिन आपको रिजल्ट याद रखना है। अगर हम बी को एम से ज्वाइन करेंगे तो ये जो बी एम है बच्चों, ये बी एम जो है वो किसके इक्वल आ जाएगा बताइए, हाफ ऑफ ए सी के इक्वल आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा बताओ, ठीक। और हाफ ऑफ ए सी कौन है, AC का हाफ तो AM भी है और CM भी है, यानी कि CM is equals to AM, यानी कि BM AM CM सब आपस में इक्वल हो जाएँगे, BM CM AM सब। कोई डाउट बताइए। और सुनिए, ट्रायंगल CMB में ये दोनों sides इक्वल है तो ये ब्लू कलर वाले एंगल भी इक्वल हो जाएँगे, ये वाले, ठीक है। ये डाइजेस्ट हो गया आपको इतना, ठीक। अब आ जाइए क्वेश्चन पे। तो जो क्वेश्चन कल नहीं बन रहा था आपसे वो बन जाएगा अभी। देखिए इधर आइए, देखिए क्या बोला उसने, कह रहा P Q R are the mid points of the side. अच्छा एक बात और बताना चाहता हूं इसको करने से पहले, है ना, मिड पॉइंट थ्योरम भी सुन लो, कुछ बातें पहले समझ लो इस क्वेश्चन को करने से पहले, है ना। मिड पॉइंट थ्योरम क्या होती है रिवाइज कर लीजिए। मिड पॉइंट थ्योरम क्या होती है, ठीक है, ध्यान से सुनिए बच्चों। अगर किसी ट्रायंगल के टू मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करोगे तो जो लाइन सेगमेंट बन के आता है, जैसे कि मान लीजिए आपके पास ये एक ट्रायंगल है, ठीक, ट्रायंगल का नाम है ABC मान लीजिए, ठीक, और आपने बच्चों AB का मिड पॉइंट लिया let us से M, और AC का मिड पॉइंट है N। सुन लो फिर से ध्यान से, M क्या है, AB का मिड पॉइंट, N क्या है, AC का मिड पॉइंट, ठीक। तो अगर इन दोनों साइड के मिड पॉइंट को अगर आप ज्वाइन करोगे यानी कि ऐसे, तो क्या आएगा बताइए। दो रिजल्ट आते हैं। पहला सुनिए, ये जो है MN ये पैरेलल हो जाएगा किसके, BC के, ये BC के पैरेलल भी होता है। एंड, एंड दूसरा रिजल्ट क्या होता है कि MN जो होता है हाफ ऑफ BC भी होता है। ये मैंने क्लास में डिटेल में पढ़ाया हुआ है, जिसको नहीं पता है सुन लो अभी के लिए। MN is parallel to BC as well as MN is half of BC। ये हो गया, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक। अब सुनिए, इसके अलावा एक और बात पता होनी चाहिए, वो भी सुनिए ध्यान से सुनिए। अगर किसी क्वाड्रिलेटरल में एक पेयर, एक पेयर में दो साइड होती है, आमने सामने वाला साइड का कोई एक पेयर, ऑपोजिट साइड्स का कोई एक पेयर इक्वल भी हो जाए और पैरेलल भी हो जाए तो वो पैरेललोग्राम हो जाता है। सुना क्या बोला सर? बच्चों मान लीजिए कि ये हमारे पास एक क्वाड्रिलेटरल है ABCD, और इसमें कोई भी एक पेयर मतलब AB CD के साथ इक्वल भी हो जाए और पैरेलल भी हो जाएगा, मतलब AB is equal to CD भी हो जाए एंड, एंड का मतलब एज वेल एज उसी टाइम AB CD के पैरेलल भी हो जाए।
तो ये क्वाड्रिलेटरल क्या हो जाएगा? पैरेललोग्राम हो जाएगा। कोई डाउट है बताइए? इसी तरीके से ये भी अगर आप कर, मतलब दिखा देते, मतलब दिखाने का मतलब है अगर ऐसा भी आ जाता क्या कि अगर आप ए बी को सी डी के साथ ना लेते, अगर आप AD को BC के साथ ले लेते, अगर ऐसा आ जाए या ऐसा अगर आप दिखा दो या आ जाए कहीं पर क्या, ये वाले ऑपोजिट साइड ले लो AD को BC के साथ, मतलब AD अगर BC के इक्वल भी आ जाए एंड AD अगर पैरेलल हो जाए क्या BC के, तब भी ये पैरेललोग्राम के लिए क्वालिफाई कर जाएगा, ठीक। और जैसे ही पैरेललोग्राम के लिए क्वालिफाई करेगा ऑपोजिट एंगल इक्वल हो जाएँगे। इतना हो गया, ठीक, इतना हो गया। एक बात और सुन लीजिए, कॉनसाइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या होता है? कॉनसाइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या होता है? तो एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके चारों वर्टेक्स कहां आते हैं? सर्कल की बाउंड्री पे, उसको हम कॉनसाइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं। ऐसा अगर कोई भी क्वाड्रिलेटरल बच्चों जिसके चारों के चारों वर्टेक्स कहां आ रहे हो? सर्कल की बाउंड्री पे, जैसे कि P Q R S, तो ये वाला जो क्वाड्रिलेटरल है ये कॉनसाइक्लिक हो गया। क्यों? क्योंकि इसके चारों वर्टेक्स कहां आ रहे हैं? सर्कल की बाउंड्री पे। और जो कॉनसाइक्लिक होता है उसके ऑपोजिट एंगल का सम कितना होता है? 180, यानी कि ये वाला और ये वाले का सम कितना हो जाएगा? 180। और इसी तरीके से ये वाला और ये वाले का सम कितना हो जाएगा? ऑपोजिट एंगल का सम सप्लीमेंट, मतलब ऑपोजिट एंगल सप्लीमेंट्री होते हैं ना, ये भी सब लोग को पता है। अब सुनो बच्चों, एक बात और ध्यान देना, अगर मेरे पास कोई भी क्वाड्रिलेटरल है, ठीक, अगर मेरे पास एनी क्वाड्रिलेटरल है, ध्यान सुनिएगा, इसी का कन्वर्स, एनी क्वाड्रिलेटरल, अगर मेरे पास कोई भी क्वाड्रिलेटरल है और उस क्वाड्रिलेटरल में अगर ऑपोजिट एंगल का सम कितना आ गया 180, तो पक्का वो क्या बन जाएगा? कॉनसाइक्लिक। मतलब मेरे पास कोई भी एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल दे दिया गया है ऐसा, अब कुछ भी है, ए बी सी डी, तो ध्यान सुनना, अगर ए और सी का सम कितना आ रहा है 180, तो बस ये कॉनसाइक्लिक हो गया, क्योंकि भाई चारों एंगल का सम कितना होता है 360, चारों का सम कितना होता है 360, तो उसमें से ए प्लस सी तो आपने वन, मतलब 180 अगर दिखाई दिया तो ये कॉनसाइक्लिक ही मान लिया जाएगा, क्योंकि बी, बी और डी का सम तो ऑटोमेटिकली उसके बाद क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली 180 हो ही जाएगा वो। अब बच्चे बोलेंगे दिख नहीं रहा है कॉनसाइक्लिक, दिखता नहीं है ना, ना मन में सोचना पड़ता है कि अगर हम एक सर्कल ड्रॉ करें, मतलब एक सर्कल जरूर ऐसा रहता होगा जो अभी नहीं दिख रहा है, वो इसकी बाउंड्री से ऐसे जाता होगा, बाउंड्री का मतलब है इसके वर्टेक्स को ऐसे टच करके जाता होगा। तो अगर किसी भी क्वाड्रिलेटरल में ऑपोजिट एंगल का सम आपने 180 दिखा दिया तो वो क्वाड्रिलेटरल कॉनसाइक्लिक हो जाएगा। इतनी कहानी अगर आपको पता है तो अब आपका क्वेश्चन आराम से हो जाएगा। यहां पर आइए, उसने बोला P Q R are the mid points of the side B C, C A and A B of triangle A B C, है ना। चलिए तो सबसे पहले हम एक ट्रायंगल बना लेते हैं, ट्रायंगल ए बी सी।
ऐसे ही बस एक ट्रायंगल बना लिया मैंने, ठीक। कोई भी जनरल ट्रायंगल है तो ट्रायंगल ए बी सी। अब ध्यान दीजिएगा बच्चों, जरा ध्यान से ध्यान दीजिएगा, P किसका मिड पॉइंट है? BC का, चेक कर लो। तो BC का मिड पॉइंट क्या है? P है, मान लो यहां कहीं, ठीक, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि CA का मिड पॉइंट कौन है? Q, तो चेक कर लो CA का मिड पॉइंट कौन है? Q। और इसके बाद AB का मिड पॉइंट कौन है? R, ठीक, AB का मिड पॉइंट कौन है? R है, ठीक। सुन लेना फिर से, AC का मिड पॉइंट Q है और AB का मिड पॉइंट क्या है? R है। तो अगर मैं R को Q से ज्वाइन करूं, मान लो अगर मैं R को Q से ज्वाइन करूं, अच्छा उससे पहले एक चीज और रुक जाओ, हाँ सुन लो, अगर मैं R को Q से ज्वाइन करूं तो ये RQ क्या हो रहा है मिड पॉइंट थ्योरम से BC के इक्वल भी हो जाएगा। ध्यान से समझ लेना, ये बात तो आप पहले ही सुन लो कि RQ जो है मिड पॉइंट थ्योरम से, क्योंकि AB का मिड पॉइंट R है और AC का मिड पॉइंट Q है, ठीक, तो मिड पॉइंट थ्योरम से RQ जो है इक्वल भी हो जाएगा किसके? हाफ ऑफ BC के, हाफ ऑफ BC के। और ध्यान सुनना, हाफ ऑफ BC क्या है? सुनो, P is the mid point of BC है, चेक कर लो भाई, चेक कर लो, P, P is the mid point of BC है, तो BC का हाफ कितना हो जाएगा? चेक करो, BC का हाफ लिखने को तो आप क्या लिख सकते हो? BP भी लिख सकते हो, PC भी लिख सकते हो, जरूरत पड़ने पर, जो जरूरत पड़े तो लिख देना। तो यही चीज R Q is half of BC mid point theorem से, और हाफ ऑफ BC किसके इक्वल है? BP के, तो इसको मैंने लिख दिया इस तरीके से। अब क्यों लिखा अभी पता चलेगा आपको। और सुनिए, ये जो आर क्यू है, ध्यान से सुनिए, दूसरा रिजल्ट क्या आएगा मिड पॉइंट थ्योरम का कि आर क्यू BC के पैरेलल भी होगा, तो R Q is parallel to BC. और ध्यान से सुनो, अगर आर क्यू BC के पैरेलल है तो आर क्यू BP के भी पैरेलल हो जाएगा, क्योंकि BP जो है वो BC का ही तो पार्ट है, तो R Q is parallel to BP हो जाएगा। अब ध्यान दें, आर क्यू BP के इक्वल भी हो गया, सुन लेना, आर क्यू BP के इक्वल भी हो गया एंड आर क्यू BP के पैरेलल भी हो गया। ध्यान से सुनिएगा, बस मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं, उसको देखना। अगर मैं इसको ज्वाइन कर दूं इस तरीके से, Q को ऐसे, तो ये एक पैरेललोग्राम बन गया कि नहीं बन गया बताओ? आर क्यू BP के पैरेलल भी है और आर क्यू BP के इक्वल भी है, चेक कर लो। तो यानी कि आर क्यू पी भी एक पैरेललोग्राम बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा जरूरत पड़ने पर, अगर जरूरत पड़ी तो बताओ, यस और नो बोलो, बन जाएगा।
Yes sir.
वो अभी मैं आपसे बात करूंगा, लेकिन मैं पहले ही आपको बता दे रहा हूं कि हेंस मैं बोल सकता हूं कि R Q B P, R Q B P is a parallelogram, ये बन जाएगा। तो बहरहाल ऐसे ही बस मैंने आपको बता दिया। अभी चलो मैं इसको हटा देता हूं इस तरीके से, इसको भी मैं हटा देता हूँ इस तरीके से, वो कहानी बस मैंने आपको बता दी, वो भी काम आएगी। अब सुनो, अब उसने क्वेश्चन क्या बोला, उसने बोला and AD is the perpendicular from A to BC, ठीक, AD एक perpendicular है ए से BC पे, तो ध्यान देना जरा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ए से BC के ऊपर एक perpendicular ड्रॉ कर रहा हूँ। अब पता है यहाँ पे ऐसा थोड़ा सा दिखाना पड़ेगा भाई आपको, तभी बात आपकी बनेगी। ये देखिए, अब वही है, डायग्राम बनेगा नहीं, लेकिन तुम्हें मानना पड़ेगा, थोड़ा सा तिरछा हो जा रहा है लेकिन मानना पड़ेगा। क्या कि ये AD क्या है, बोलो जल्दी से। AD is perpendicular to BC, दिखाई पड़ा? दिखाई पड़ा? बताइए। अब उसने आपसे क्या बोला, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से। उसने आपसे बोला कि prove that P Q R D, सुन लो भाई ध्यान से, P Q R और D दिख रहा है, P Q R और D, यही बोला है ना, P Q R and D are concyclic, मतलब वो ये कहना चाहता है कि P Q R और D ये कॉन्साइक्लिक पॉइंट्स हैं। मतलब सर अब मैं आपको अलग से दिखा रहा हूं, समझिएगा। वो ये कहना चाहता है कि R, ये रहा R, ये रहा Q, ये R है, ये Q है, ठीक, ये वाला आपका D है, ठीक, और ये वाला आपका P है, इसके पास कहीं यहाँ पे। वो कह रहा भैया देखो ये चारों कॉन्साइक्लिक है, प्रूफ करो। मतलब सर, मतलब अगर मैं इसको ऐसे ज्वाइन करूं तो समझना जरा, अब जो यहां किया वही वहां कर दो भाई, क्या चला जाएगा, समझना जरा, है ना। अगर मैं इसको ऐसे करके ज्वाइन करूं, है ना, तो बच्चों ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, ये मुझे दिखाना है। अगर ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल मैंने दिखा दिया तभी तो बात मानी जाएगी। क्या बात मानी जाएगी बताइए? तभी तो माना जाएगा कि P, R, Q, P और D क्या है आपके, साइक्लिक, साइक्लिक है, कौन साइक्लिक पॉइंट्स हैं। मतलब अब ध्यान से चेक करिएगा, देखिए मतलब अब मेरा टारगेट क्या है, मेरा टारगेट है ये वाला जो एंगल है और ये वाला जो एंगल है, ठीक, इन दोनों का सम अगर मैं कितना कर दूं बताओ, इन दोनों का सम अगर मैं 180 दिखा दूं तो बात मान ली जाएगी मेरी। चेक कर लो भाई, ऑपोजिट एंगल 180 दिखा दिए तो कौन सा क्लिक हो जाएगा, यानी कि एंगल D और प्लस एंगल Q, बस इतना ही 180 तुम दिखा दो तुम्हारी बात मान ली जाएगी। इतना ही करना काफी है बस, क्योंकि उसके बाद भाई चारों एंगल का सम 360 होता है, तो ये वाला और ये वाला तो ऑल मतलब ऑटोमेटिकली P plus R तो ऑटोमेटिकली 180 के इक्वल हो जाएगा, उसको आप छोड़ो। आपका टारगेट ये है, मतलब ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, देखिए ध्यान से। अब मैं एक चीज आपको दिखा रहा हूं, ये एंगल 90 है, बस इतना। अरे भाई ए डी पी की बात कर रहा हूं, बस इतना, ठीक, ये 90 है। अब अगर ये 90 है तो क्या लीनियर पेयर से ये 90 आएगा? बोलो, यानी कि एंगल ए डी बी 90 है। अरे जल्दी देखो भाई, एंगल ए डी बी 90 है कि नहीं? डाइजेस्ट हुआ? बताओ जल्दी से। ए डी बी 90 डाइजेस्ट हुआ? देख के बताओ जल्दी से, लीनियर पेयर से हुआ डाइजेस्ट? बोलो बोलो बोलो, हुआ? हाँ, तो अगर डाइजेस्ट हुआ तो बहुत ध्यान से देखना भाई, बहुत ध्यान से देखना है, बहुत ध्यान से देखना है। एक बात बताओ, क्या तुमको ऐसा दिखाई नहीं पड़ रहा है कि ए डी और बी जब मैंने लिया, बहुत ध्यान से और प्यार से देखना, एकदम नहीं समझ में नहीं आएगा। इधर देखो जरा, इसीलिए मैं अलग से बना के दिखा रहा हूं। ए यहां है, ठीक, डी यहां है। देखो भाई, मैं तुम्हारे लिए ट्रायंगल ए डी बी को बाहर निकाल ले रहा हूं, है ना, और ये एंगल 90 है, तुम देख रहे हो अभी, तो ये एंगल मैं तुम्हें अभी 90 दिखा दे रहा हूं। और डी से किसको मिलाया? अरे मिड पॉइंट आर को मिला दिया भाई, चेक कर लो, चेक कर लो, चेक कर लो, डी से किसको मिला दिया? मिड पॉइंट आर को मिला दिया। ये देखो right angle triangle A D B में डी वाले यानी कि 90 वाले वर्टेक्स से मिड पॉइंट को मिला दिया। तो जैसे ही ऐसा कर दिया, क्या ये वाली, ये वाली और ये वाली, यानी कि A R is equals to B R is equals to D R या आर डी नहीं हो जाएगा? जल्दी बताइए, क्या तीनों इक्वल नहीं हो जाएंगे? बोलिए, आज ही पढ़ाया है, अभी पढ़ाया है, क्यों भाई? थ्योरम से हाँ हो गए तो, हाँ, तो क्या ये वाला जो एंगल है, बहुत गौर से देखिएगा, अरे ये वाला जो एंगल है और ये वाला जो एंगल है, इतना, केवल इतना, केवल इतना, क्या आपस में इक्वल नहीं हो जाएंगे?
Yes sir. Yes.
बताओ, हो जाएंगे? तो बस यही काम यहां पे देख लो भैया, ए डी बी में देखना ध्यान से, डी से मिड पॉइंट आर को ज्वाइन किया, ठीक, तो इसका मतलब कि बी आर और आर डी आपस में इक्वल है। यस सर, यस सर। अब मैं थोड़ा कलर चेंज कर रहा हूं, तो ये वाला एंगल सर जितना होगा ना सर, ये वाला सर, ये अगर एक्स है तो सर, तो सर ये वाला एंगल भी एक्स होगा यहां से यहां तक। बताओ जल्दी से, बोलो बोलो जल्दी से, होगा? ठीक, ठीक है। अब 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 एक बात बताना जरा, आर क्यू पी बी ये एक पैरेललोग्राम है, आर क्यू पी बी एक पैरेललोग्राम है, बताइए, अभी तो बताया था आर क्यू पी बी एक पैरेललोग्राम है, क्यों भाई? आर क्यू किसके पैरेलल है? बीपी के, और आर क्यू हाफ है किसके? BC के, यानी कि आर क्यू बीपी के इक्वल भी और बीपी के पैरेलल भी है, तो आर क्यू बीपी पैरेललोग्राम है। और पैरेललोग्राम के ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं कि नहीं होते हैं? जल्दी बताइए जरा, होते हैं कि नहीं होते हैं? होते हैं, ठीक। तो ये अगर एक्स है तो ये भी एक्स आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? बोलो, आ जाएगा? बोलो, सही है? हाँ, क्यों भाई? ये अगर x है तो ये भी ऑपोजिट एंगल x हो जाएगा, बताइए
Yes sir.
सेटिस्फाइड हो? हाँ। अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से, एक बात बताओ भाई जरा बहुत ध्यान से समझना। देखो एक बात बताओ, B D C straight line है कि नहीं है बताओ? B D C straight line है कि नहीं है? बोलो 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 बोलो। B D C straight line है तो मैं हाँ दो एंगल लिख रहा हूं, देखना जरा, R D B, angle R D B और प्लस आर डी बी और plus B D C, B D C का मतलब ये वाला एंगल, समझ सकते हो? देख लेना आराम से, ये वाला है, ये R D C plus angle R D C, इनका सम 180 आएगा कि नहीं आएगा लीनियर पेयर से? बोलो क्यों भाई?
Yes sir.
एक्स और यहां वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये कितना आएगा बताओ? मतलब ये वाले एंगल की बात कर रहा हूं, ये वाले एंगल की। आर डी पी बोल दो और चाहे आर डी पी बोल दो चाहे आर डी सी बोल दो, का सम 180 आएगा। तो आर, आर डी बी कितना था? एक्स था, तो आर डी बी की जगह तुमने एक्स रखा था, तो प्लस आर डी सी कितना आ जाएगा? निकालो आर डी सी को, तो एंगल आर डी सी भाई एक्स उधर चला जाएगा तो 180 माइनस एक्स आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? बोलो बोलो। यानी कि ये वाले एंगल की वैल्यू आ गई। अरे भाई सीधी सी बात है यार, ये एक्स है तो ये 180 माइनस एक्स बचेगा कि नहीं बचेगा? बताओ बताओ। तो ये एंगल कितना आ गया? 180 माइनस एक्स, और ये कितना था? एक्स, चेक कर लो, और ये आया 180 माइनस एक्स, सही है। अब ध्यान से चेक करना, quadrilateral R Q P D में, in quadrilateral R Q P D है ना, जिनको नहीं आया इस वीडियो को दोबारा देखिएगा, रिकॉर्डिंग में आपको मिल जाएगा। In R Q P D, in quadrilateral, quadrilateral R Q P D, वहां पे भी देख लो, R Q P D, R Q P D में बहुत ध्यान से चेक करो, ये वाला जो एंगल है यानी कि एंगल आर क्यू पी और प्लस ये वाला जो एंगल है यानी कि एंगल आर डी पी को अगर मैं ऐड करूं तो कितना आ रहा है भैया, जरा ऐड करो। आर क्यू पी की वैल्यू कितनी है, आर क्यू पी कितना है, एक्स है, आर क्यू पी की जगह एक्स रखा हो, प्लस आर डी पी कितना है, आर डी पी कितना है, वन एट्टी माइनस एक्स, तो आर डी पी की जगह कितना रखोगे, वन एट्टी माइनस एक्स। अब बताना जरा, क्या माइनस एक्स से प्लस एक्स नहीं कटेगा? सम कितना आ रहा है, बोलो बोलो बोलो, दोनों का सम कितना आ गया, बोलो। हाँ, आर डी पी कितना आ गया, सॉरी आर डी पी और आर क्यू पी का, यानी कि ऑपोजिट एंगल का सम कितना आ गया बताइए, यही आ गया, Q plus D is equal to one eighty आ गया, बताओ। तो हेंस, हेंस, हेंस अब हम क्या बोलेंगे, अब हम कहां लिखे, जगह ही नहीं है। Hence R Q P D is a cyclic quadrilateral, क्योंकि ऑपोजिट एंगल का सम 180 आ गया। Hence R Q P D is a cyclic quadrilateral, yes और नो बताइए। तो अगर ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो इसका मतलब point R Q P and D are concyclic, hence proved. कोई डाउट है बताइए।